मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और महामहिम राज्यपाल मंगूभाई पटेल कल महेश्वर पहुंचेंगे। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती के अवसर पर महेश्वर की जनता और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में उत्साह देखा जा रहा है। चुनावी साल होते हुए हो सकता है कि बड़ी घोषणाएं भी हों। महेश्वर विधानसभा पर अभी कांग्रेस की पूर्व मंत्री डॉक्टर विजय लक्ष्मी साधु का कब्जा है। पंद्रह महीने की सरकार में अस्पताल दिया था, जो राजनीति के चलते अस्पताल जिला स्तर पर शिफ्ट हो गया, जिसके कारण महेश्वर की जनता और पार्टी कार्यकर्ताओं के सामने एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है। पार्टी कार्यकर्ताओं और जनता की मांग है महेश्वर को जिला या अहिल्याबाई कॉरिडोर की सौगात दी जाए। अब कल ही पता चलेगा क्या मिलने वाला है और क्या नहीं। पूर्व समय की भी कई योजनाएं अभी भी अधूरी हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जयंती के अवसर पर महेश्वर में महिला सम्मेलन में शामिल होंगे। कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा और एस पी धर्मवीर सिंह लगातार इस कार्यक्रम को लेकर तैयारियों की समीक्षा कर रहे हैं। कार्यक्रम स्थल के पास ही पार्किंग की व्यवस्था होगी। वहीं मंच के पास प्रदर्शनी जो आने वाले नागरिकों के लिए भी खुली होगी। ग्रीन रूम और लोकार्पण व शिलान्यास के लिए भी स्थान चयनित किया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार वे महेश्वर में दो घंटे बीस मिनट तक रुकेंगे। निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चौदह अप्रैल शुक्रवार को अम्बेडकर नगर महू से प्रस्थान कर हेलीकॉप्टर के माध्यम से दोपहर डेढ़ बजे महेश्वर पहुंचेंगे। यहाँ मुख्यमंत्री चौहान अम्बेडकर जयंती और महिला सम्मेलन में शामिल होंगे। तत्पश्चात मुख्यमंत्री तीन बजकर पचास मिनट पर भोपाल की ओर प्रस्थान करेंगे। महेश्वर से राकेश शर्मा की रिपोर्ट।